हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले एक ऐसे टॉपिक के बारे में जो हर लड़की हर महिला को खुद के बारे में पता होना चाहिए। बल्कि मैं ये कहूँगी सिर्फ फीमेल्स ही नहीं बल्कि ईच एंड एवरी मेल या फिर हर कपल को आज का टॉपिक पता होना चाहिए, जो है फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम यानी कि मादा प्रजनन तंत्र के बारे में। हेलो फ्रेंड्स, मैं DrRujutaRajguru आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल पर। सो, सबसे पहले आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं कि reproduction क्या होता है, फिर फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के क्या-क्या फंक्शंस होते हैं, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में कौन-कौन से ऑर्गन्स होते हैं जिसके बारे में बहुत से लोगों को पता नहीं है। और इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें क्योंकि इस वीडियो के एंड में मैं शेयर करने वाली हूँ कि फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम ये कब एक्टिवेट और डीएक्टिवेट होती है और पूरे लाइफ साइकिल में या फिर फीमेल के पूरे लाइफ टाइम में फीमेल कितने बार ओव्यूलेट करती है, जिसकी वजह से fertilization के चांसेस बढ़ के आपके प्रेगनेंसी के चांसेस बढ़ जाते हैं। सो, सबसे पहले हम देखेंगे कि reproduction मतलब क्या है। सो, reproduction मतलब ये एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें एक जीवाणु या फिर एक ऑर्गेनिज्म अपने जैसे काफ़ी ऑर्गेनिजम्स बना सके या फिर रिप्रोड्यूस कर सके, उसे reproduction कहते हैं। सो, reproduction के लिए मेल और फीमेल्स दोनों का होना बहुत ज़रूरी होता है। तो जैसे कि फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है वैसे ही मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम होता है, पर जो शुक्राणु और बीज एक जगह आते हैं वो फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में ही आते हैं। फिर उसके बाद में जो embryo बनता है या फिर फिटस या फिर बेबी होता है वो नाइन मंथ्स ग्रोथ उसकी फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में होती है और फिर उसके बाद में डिलीवरी होती है। सो, ये सब प्रोसेस जो होती है वो फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में होने की वजह से आपको फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम भी जानना बहुत ज़रूरी बन जाता है। सो, शॉर्ट में मैं अगर कहूँ कि फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के क्या फंक्शन होते हैं तो सबसे पहला फंक्शन होता है फीमेल एग या फिर ovum को तैयार करना। सेकंड फंक्शन होता है कि एग और स्पर्म के ट्रांसपोर्टेशन को हेल्प करना। थर्ड फंक्शन है एग और स्पर्म के fertilization में हेल्प करना और fertilization के बाद जो embryo बनेगा उसको सपोर्ट और प्रोटेक्ट करना। और फोर्थ फोर्थ फंक्शन होता है ये पूरी रिप्रोडक्टिव साइकिल को जो मेंटेन करने का काम करते हैं ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन नाम के फीमेल सेक्स हार्मोन, ये सेक्स हार्मोन्स ये फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स ही बनाते हैं। फिर फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम ये दो पार्ट्स में डिवाइडेड है, एक्सटर्नल और इंटरनल फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। आज के वीडियो में हम एक्सटर्नल रिप्रोडक्टिव सिस्टम देखने वाले हैं और नेक्स्ट वीडियो में इंटरनल रिप्रोडक्टिव सिस्टम देखने वाले हैं। सो एक्सटर्नल जेनिटल ऑर्गन्स की फंक्शंस की अगर हम बात करें तो सबसे पहला जो मेन फंक्शन है एक्सटर्नल जेनिटल ऑर्गन्स का वो है स्पर्म को अलाउ करना बॉडी में एंटर करने के लिए। सेकेंड फंक्शन है इन्फेक्शियस ऑर्गेनिजम्स से इंटरनल ऑर्गन्स को प्रोटेक्ट करना और थर्ड फंक्शन है सेक्सुअल प्लेजर प्रोवाइड करना।
सो female reproductive system के एक्सटर्नल पार्ट को वल्वा कहते हैं और वल्वा ये सिचुएटेड या लोकेटेड होता है दो पैरों के बीच में। वल्वा का मतलब होता है कवरिंग। वल्वा ये कवर करता है यूरेथ्रल और वजाइनल ओपनिंग को, साथ ही में ये बॉडी के अंदर के रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स को भी प्रोटेक्ट करता है। फिर उसके बाद में हम देखने वाले हैं वल्वा में कौन-कौन से स्ट्रक्चर्स आते हैं। सो, सबसे पहला स्ट्रक्चर जो वल्वा में आता है वो है मॉन्स प्यूबिस। आपको साथ में दी हुई डायग्राम रेफर करना है ताकि जो भी मैं एक्सप्लेन कर रही हूँ वो आपको सही तरीके से समझ में आ जाए। मॉन्स प्यूबिस ये वजाइनल ओपनिंग के ऊपर होता है, जो फ्लैशी एरिया है जो कवर करता है प्यूबिक बोन को एक फैटी टिश्यू से, और यहाँ पे बहुत ज़्यादा ऑयल सिक्रेटिंग सेबेशियस ग्लैंड्स भी होते हैं और प्यूबर्टी के बाद ये एरिया पूरा हेयर से कवर हो जाता है। फिर उसके बाद में सेकंड आते हैं two pairs of skin flaps जिसे लेबिया कहते हैं। लेबिया का मतलब होता है लिप्स। जैसे कि हमारे मुंह के ओपनिंग को लिप्स कवर करते हैं, वैसे ही यूरेथ्रल और वजाइनल ओपनिंग को कवर जो करते हैं वो है लेबिया मेजोरा और लेबिया माइनोरा। सो लेबिया मेजोरा मतलब लार्ज लिप्स जो होते हैं वहाँ पे बहुत ज़्यादा स्वेट और सेबेशियस ग्लैंड्स होते हैं जो ल्यूब्रिकेटिंग फ्लूइड सिक्रीट करते हैं और प्यूबर्टी के बाद ये भी लेबिया मेजोरा पूरे हेयर से कवर हो जाते हैं। फिर उसके बाद में आते हैं लेबिया माइनोरा जिसे कहते हैं small lips. So labia minora ये लेबिया मेजोरा के अंदर के साइड में आते हैं और ये सराउंड करते हैं यूरेथ्रल और वजाइनल ओपनिंग को डायरेक्टली। और लेबिया माइनोरा का बहुत ज़्यादा ब्लड सप्लाई होता है जिसकी वजह से इसका कलर पिंक होता है। फिर लेबिया माइनोरा जहाँ ऊपर की तरफ मिलते हैं वो एरिया को क्लाइटोरिस कहते हैं और क्लाइटोरिस को कंपेयर किया गया है पेनिस इन मेल्स, क्योंकि ये एक सेंसरी ऑर्गन है जो स्टिमुलेट होता है at the time of intercourse और ये इरेक्ट भी हो सकता है। और क्लाइटोरिस के ऊपर एक स्किन फोल्ड होती है जिसे प्रीप्यूस कहते हैं और प्रीप्यूस है ये सिमिलर, मतलब प्रीप्यूस ये जो होता है ये सिमिलर है foreskin of penis in males. फिर क्लाइटोरिस के बाद में जो स्ट्रक्चर आते हैं वो है लेबिया माइनोरा के अंदर, जो ऊपर के साइड में आता है वो है यूरेथ्रल ओपनिंग यानी कि पेशाब का ओपनिंग, और यूरेथ्रल ओपनिंग के नीचे आता है वजाइनल ओपनिंग। और वजाइनल ओपनिंग के साइड में कुछ ग्लैंड्स होती है जिसे बार्थोलिन्स ग्लैंड्स कहते हैं, जो थिक म्यूकस सिक्रीट करती है और सेक्सुअल इंटरकोर्स के वक्त ल्यूब्रिकेशन प्रोवाइड करती है। सो, आज के वीडियो में हमने देखा है कि reproduction क्या होता है, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के क्या-क्या फंक्शंस होते हैं और फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के एक्सटर्नल ऑर्गन्स के बारे में आज हमने जानकारी ली है, जैसे कि mons pubis, labia majora, labia minora, clitoris, urethral opening, vaginal opening और बार्थोलिन्स ग्लैंड्स के बारे में। सो, अगले वीडियो में हम देखने वाले हैं कि फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के इंटरनल ऑर्गन्स कौन-कौन से होते हैं और वो reproduction में कैसे हेल्प करते हैं।
सो लास्टली मैं ये इन्फॉर्मेशन आपको देना चाहूँगी कि हर लड़की में रिप्रोडक्टिव सिस्टम ये बर्थ से ही प्रेजेंट होती है, बट वो डॉर्मेंट स्टेज में यानी कि इनएक्टिव स्टेज में रहती है at the time of birth और एक्टिवेट हो जाती है at the time of puberty यानी कि 10 to 12 years of age. और जैसे जैसे एज बढ़ती है वैसे वैसे सेक्स हार्मोन्स का प्रोडक्शन कम हो जाता है और रिप्रोडक्टिव साइकिल का फंक्शनिंग कम कम होकर स्टॉप हो जाता है, जिसे हम मेनोपॉज कहते हैं। और मेनोपॉज अटेंड होता है लगभग 45 to 50 years of age में। सो रिप्रोडक्टिव साइकिल ये एक्टिव होती है from the age of 10 to 12 years to 45 to 50 years of age group में। और ये सुन के आपको हैरानी होगी कि हर फीमेल चाइल्ड में at the time of birth 1 million यानी कि 10 लाख एग्स या फिर ovum उसके ovary में प्रेजेंट होते हैं और at the age of 10 to 12 years यानी प्यूबर्टी के वक्त ये एक काउंट 3 लाख एग्स आ जाते हैं। और नॉर्मल महिला में पूरे रिप्रोडक्टिव साइकिल में, उसके पूरे रिप्रोडक्टिव साइकिल में सिर्फ 300 से 400 एग ओव्यूलेट होते हैं, यानी कि 3 लाख में से सिर्फ 300 से 400 एग ovary से बाहर आते हैं और रिप्रोडक्टिव सिस्टम में आके स्पर्म के साथ यूनाइट होके fertilization कॉज कर सकते हैं और reproduction में हेल्प करते हैं। आज के लिए इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और ऐसे ही हेल्थ रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। साथ ही में बेल बटन दबाना न भूलें ताकि जब भी वीडियो अपलोड होगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा।